Hello doston, स्वागत है आपका एक भाई एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश एनएचएम की तरफ से जो भर्ती आई थी आज से काफ़ी तीन चार महीने पहले सत्रह हज़ार से भी अधिक पदों पर भाई, जिसमें फार्मासिस्ट की वैकेंसी थी, जिसमें स्टाफ नर्स की थी और बहुत सारी उसमें वैकेंसियाँ निकली हुई थी, सत्रह हज़ार के आसपास कुछ वैकेंसियाँ थी। तो उसका जो भाई रिजल्ट था वो काफ़ी दिनों से पेंडिंग में है, यानी कि अभी तक भाई UP NHM ने जारी नहीं किया है। और क्यों नहीं किया है वो आज इस वीडियो में बताऊंगा, और भाई कब तक उम्मीद है और कब तक उसका रिजल्ट आ सकता है वो भी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। और भाई पूरा सिनेरियो बताऊंगा कि आखिर अभी क्यों रिजल्ट को होल्ड कर दिया गया है। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं, अगर आप भाई UP NHM की साइट पर यहां पर विजिट करने आएंगे तो आपको रोज़ डेली एक नया नोटिस तो देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप UP NHM सत्रह हज़ार प्लस की वैकेंसी के रिगार्डिंग किसी नोटिस का वेट कर रहे हैं तो भाई यहाँ पर वो नोटिस दिखाई नहीं देगा आपको। यहाँ पर दोस्तों नोटिस किसका रिगार्डिंग है वो मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों यहाँ पर इस समय जो नोटिस आपको मिलेंगे वो आपको मिलेंगे जो पाँच हज़ार से भी अधिक पदों पर यहाँ पर वैकेंसी आई थी उन लोगों के लिए यहाँ पर हैं। आप देख सकते हैं एलटी के लिए और एसटी एलएस पोजीशन के लिए भाई जिनकी यहाँ पर वैकेंसी थी उन लोगों का नोटिस यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब मैं आपको बता दूं कि दोस्तों इस नोटिस का जो आप मतलब यहाँ पर जो वैकेंसी आई थी उसको लगभग छः महीने पहले आई थी, तो उसका पेपर जो था वो शायद छः पाँच छः महीने पहले हो चुका था, लेकिन अब फाइनली उसका जाकर जो है लोगों को यहाँ पर उनकी पोस्टिंग मिली है। अब यहाँ पर आप नया नोटिस देख सकते हैं कि भाई यहाँ पर लिखा है कि documents required for document verification process for S R L T and S T L S position. तो भाई आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आज से यानी कि छः महीने पहले जिसका नोटिस आया था अब जाके वो क्लियर हुई है इस अप्रैल में। तो आप यहाँ पर अंदाज़ा दोस्तों लगा सकते हैं कि भाई जो UP NHM ने जो दिसंबर में सत्रह हज़ार से भी अधिक पदों का यहाँ पर फॉर्म जो फिल किए थे लोगों ने, जो पेपर यहाँ पर दिसंबर में दिए हैं, उसके बाद थोड़े पेपर बीस जन, जनवरी के आसपास भी हुए थे, तो भाई अब तक उनका रिजल्ट नहीं आया है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लो कि जब इसको छः महीने लग गए तो भाई मोस्टली प्रोबेबली हमको भी छः महीने लग सकते हैं, क्योंकि जब तक ये जो वैकेंसी है, जब तक इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, इनका आप जो, जो यहाँ पर जो यहाँ पर नोटिस आप देखते होंगे, ये पढ़ते होंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर वेट लिस्ट कैंडिडेट की भी लिस्ट है, यहाँ पर जो यहाँ पर S T L T S T L S position की यहाँ पर बात कर रहा हूँ दोस्तों मैं, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं जब इसको छः महीने लग गए तो भाई एन एच एम को भी जो हमारी फार्मासिस्ट की वैकेंसी थी उसको भी लगभग यहाँ पर पाँच से छः महीने तो लगेंगे ही। तो दोस्तों अभी आपको और भी इंतज़ार करना बाकी है, अभी यहाँ पर कोई भी यहाँ पर आइडिया नहीं है कि रिजल्ट कब तक आएगा कब तक नहीं आएगा। मेरे पास ढेरों सारे दोस्तों कमेंट आते रहते हैं कि सर बताएं UP NHM का रिजल्ट कब आएगा। तो भाई आप इसका सिनेरियो देख लो, ये जब वैकेंसी कब आई थी, ये छः महीने पहले आई थी, तो अब जाकर जब ये क्लियर हुई है तो भाई हमारी फार्मासिस्ट की वैकेंसी को तो अभी सिर्फ 4 महीने ही हुए हैं। तो इसका मतलब अब जल्द ही हो सकता है कि अब आ जाए, क्योंकि दोस्तों अब डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन की प्रोसेस है वो हो रही है इन लोगों की। तो अब जैसे ही क्लियर हो जाएगी पूरी तरीके से वैकेंसी, वैसे ही हमारी फार्मासिस्ट की वैकेंसी का जो रिजल्ट है वो भी जल्द ही जारी कर दिया जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आप लोग अपना जिसकी जिसकी भी ज्वाइनिंग या होती है वो अपनी पोस्टिंग ले सकते हैं। तो दोस्तों अभी थोड़ा सा आपको और इंतज़ार करना है, उसके बाद ही रिजल्ट के बारे में आपको कोई इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर मिल पाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको यही बताना था कि भाई इस जो वैकेंसी जो निकली थी 6 महीने पहले, इसका सिनेरियो मैंने आपको पूरा बता दिया है। तो आप इसी चीज़ को समझकर आप ये अंदाज़ा लगा लो कि हमारी फार्मासिस्ट वैकेंसी का रिजल्ट कितने दिन बाद आएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।